दोस्तों वैसे तो दाल चावल सभी का फेवरिट होता है बट अगर आप रोज की साधे दाल चावल खाकर बोर हो गए हो तो चलिए आज बनाते हैं चना दाल फ्राई इस तरह से अगर आपने इसको बनाया तो आइम शोर इसका स्वात कभी नहीं भूल पाओगे इसमें एट क इनको कम्प्रीट कर देता है और साथ में सैलड तो चलिए इसको बनाना स्टार्ट करते हैं और देख लेते हमें इसके लिए क्या क्या चीजों की जरूत पड़ेगी हलो अबरीवन वेलकम बैग तो रिचाज मैनर तो यहां पर मैंने करीब पांच मुठ़ी चनादाल को अच्छे से धो लिया था और दो से तीन घंटे के लिए भीगने के लिए रग दिया है इसके बाद यहाँ पर मैंने ले लिया है टमाटर, यह दो मीडियम साइस के टमाटर हैं, दो हरी मिर्शें, दो मीडियम साइस के प्यास, एक इंच का टुकड़ा अद्रक का और लहसुन की कलियां 10-12, इनको कूठ लेना है अलग से, पीस कर पेस्ट नहीं बनाएंगे, और के अंदर हम डालेंगे 4-5 बड़े चमच रिफाइंड ओयल, जब तेल अच्छे से गरम हो जाए तो इसमें डालेंगे एक छोटा चमच जीरा, थोड़ी सी हीन, और इसके पाद जो हमने खड़े मसाले लिये थे, उनको एट कर देंगे, जब मसाले थोड़ा सा क्राकल होने लगें तब इसके अंदर एट करेंगे हरी मिच और कटा हुआ प्याज, प्याज को हमें अच्छा सा गोल्डन कर लेना है, प्याज जब थोड़ा सा भुन जाए तब हम इसमें जो हमने अदरक और लेसन कूट कर रखा था, उसको एट कर देंगे और इसको भी हम प्याज के स थोड़ी देर तक और भुनेंगे, जब प्याज आपको इस तरीके से गोल्डन सा होकर दिखाई देने लगे, तब हम इसके अंदर एट करेंगे टमाटर, और टमाटर को अच्छे से मिक्स कर देंगे, मसाले के साथ, और इसमें डालेंगे हम दो छोटे चमच नमक, और अच अच्छे से पक गया है, तो अब हम इसके अंदर सुखे मसाले एट करेंगे, तो यहां पर मैं एक छोटा चमच हल्दी पौडर एट कर रही हूँ, एक छोटा चमच सबजी मसाला, एक छोटा चमच गरम मसाला, इन सब चीजों को अच्छी तरीके से मिक्स कर दें मसालों के स और आधि मिनट के करीब भून ले, उसके बाद हम इसके अंदर जो भीगा कर हमने चना दाल रखी थी, उसको एट कर देंगे, और अच्छे तरीके से चला लेंगे, अब दाल के अंदर हम एट करेंगे पानी, तो नमक चुकि हमने पहले ही एट कर दिया है पूरी दाल के हिस तो अब हम अलग से नमक एड नहीं करेंगे, यहाँ पर मैं पहले दो ग्लास पानी एट कर रही हूँ, चला कर एक बर देख ले कितने पानी की और जरुरत है, तो अभी मुझे लग रहा है एक ग्लास पानी इसमें और लगेगा, तो यहाँ पर मैंने टोटल तीन ग्लास पा और आप देख सकते हो कि दाल कितने अच्छे से पक गई है, इसको आप थोड़ा सा इस तरीके से मैश कर दीजे, जिससे की अच्छे से घुट जाएगी और बस हमारी दाल सर्फ करने के लिए रेडी है, इसको हम गार्निश करेंगे कटे हुए हरे धनिये से, दाल में आप ध प्यालेट सर्फ किया है, प्याच और टमाटर, तो बस इतना मज़ेदार खाना, खास का ठंड में तो मज़ा ही आ जाता है, इतना चटपटा लजीज खाना खाकर, बट ऐसा नहीं है कि आप इसको गर्मियों में नहीं बना सकते हो, आप किसी भी मौसम में इस दाल को इस तर पर वाचिंग!